नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका आयुर्वेद पर आधारित हमारे इस बेहद खास कार्यक्रम स्वस्थ विचार में। मैं हूं आपके साथ आपका साथी विकास। दर्शकों, स्वस्थ विचार कार्यक्रम एकमात्र ऐसा कार्यक्रम है जिसमें आपको आयुर्वेदिक औषधियों के बारे में सही जानकारी दी जाती है, घरेलू उपचारों के बारे में बताया जाता है और ख़ास तौर पर आपको प्रकृति के तमाम उन संसाधनों से जोड़ा जाता है और उनके बारे में विशेष एक रुचि उत्पन्न की जाती है जिससे आप अपने आप को हर प्रकार के रोगों से बचा सकते हैं, अपने शरीर को स्वस्थ और तंदुरुस्त रख सकते हैं। बहुत ज़्यादा आपको जद्दोजहद नहीं करनी है, केवल छोटी-छोटी चीज़ों में आपको बदलाव लेकर आना है, अपनी दिनचर्या को व्यवस्थित करना है, अपने भोजन में पौष्टिक आहार को सम्मिलित करना है और अपने रहन-सहन में आपको बदलाव लेकर आना है। बस इतना ही कुछ करना है और उसके बाद आप पाएंगे कि आपके शरीर में किसी भी प्रकार का रोग और इस तरीके की जो समस्या उत्पन्न होती हैं, जो मौसम के अनुकूल हो, मौसम के मुताबिक होती हैं या पर्यावरण के मुताबिक होती हैं, उन सब चीज़ों से आप बच सकते हैं। और इन सभी विषयों में हमारा मार्गदर्शन करते हैं जाने माने आयुर्वेद के ज्ञाता गायत्री सिद्ध पंडित श्री लक्ष्मण दास रतन भारद्वाज जी। चलिए सबसे पहले गुरुजी का स्वागत करेंगे, कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं। गुरुजी बहुत बहुत स्वागत है, नमस्कार।
नमस्कार।
दर्शकों, ये कार्यक्रम आपके लिए है और हम चाहते हैं कि आप इस कार्यक्रम का हिस्सा बनें। यदि आपके साथ किसी भी प्रकार का रोग है, कोई भी शारीरिक कष्ट है, सीधे तौर पर आप इस कार्यक्रम से जुड़ सकते हैं। फ़ोन उठाएं, हमें कॉल करें या आप हमें व्हाट्सएप के ज़रिए भी संदेश अपना भेज सकते हैं। और इससे पहले कि कार्यक्रम को शुरू किया जाए, आप सभी को याद दिलाना चाहूँगा, जब भी आप इस कार्यक्रम को देखने बैठें तो कॉपी और पेन लेकर ज़रूर बैठा करें। जो भी नुस्खे, जो उपचार आपको बताए जाएं उनको आप लिख ज़रूर लें, क्योंकि जो भी सलाह यहाँ पर दी जाती है गुरुजी के द्वारा वो आपके लिए अमूल्य होती है और यदि आप उन्हें लिख लेते हैं तो आजीवन आपके साथ वो नुस्खे, वो उपचार बने रहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, शुरू करते हैं अपने नए विषय पर चर्चा। गुरुजी, आज के अंक में हम बात करेंगे घाव को लेकर। घाव अक्सर कैसे भी होते हैं, चोट की वजह से लग गए, किसी दुर्घटना की वजह से हो जाते हैं या एकाएक अपने आप भी उत्पन्न होते हैं कुछ घाव। लेकिन परेशानी तब बनती है जब घाव भरते नहीं है। बहुत से लोगों को ऐसी समस्या आती है कि एक बार घाव हो गया तो वो बहुत आसानी से भरता नहीं है, कभी-कभी वो नासूर जैसी स्थिति भी उत्पन्न कर देता है। लेकिन सबसे पहले मैं यही जानना चाहूँगा कि घाव अगर नहीं भरते हैं तो इसके पीछे क्या कुछ कारक होते हैं और ये किस रोग की ओर इशारा करते हैं, किस रोग की निशानी होती है, लक्षण क्या होते हैं इसके?
देखिए, घाव न भरने का कारण इसके चार पांच कारण हैं।
अच्छा।
पहला कारण तो यह है कि यदि किसी को शुगर है तो घाव तो भरता नहीं।
हम्म।
दूसरा कारण यह है कि आप जो उस पर मलहम पट्टी कर रहे हैं वो दवाई सही नहीं है, घाव नहीं भरेगा।
जी।
तीसरा कारण है कि यदि आपके खाने का जो है वो सही तरीका नहीं है, जो मन में आया वो खा लिया
हम्म, हम्म।
तो उसके खून के अंदर पॉइजन होता है, घाव नहीं भरता।
जी।
कारण कोई भी है, घाव भरने के लिए स्वस्थ विचार में एक से बढ़ के एक दवाइयाँ हैं, परंतु हमें उपचार उस चीज़ से करना चाहिए जो सबसे आसान हो, सबसे सुलभ हो।
जी। जी।
तो घाव भरने के लिए सबसे अच्छा उपचार है गेहूं के ज्वारे।
हम्म।
गेहूं को उगा करके छाया में, धूप में नहीं, जब आठ से दस इंच लंबे अंकुरित हो जाए गेहूं तो उसको गमले से निकाल के या जहाँ भी आपने उखाड़ी वहाँ से उखाड़ के पानी से धो के उसकी जड़ें काट के फेंक दे, बाकी उसको पीस करके चटनी बनाएं और उसका रस निकाल करके दस ग्राम तो आपने पीना है, बाकी से उस जख्म को धोना पहले। धोने के बाद फिर जो उसकी लुगदी है जो आपने पीसी थी उसका लेप करना है।
जी।
अब जख्म धोने से जो उसके अंदर पॉइजन था वो साफ हो जाएगा।
जी।
लुगदी लगाने से जैसे गहरी ज़मीन पे कहीं आपने गड्ढा खोदा है और तेज बारिश आई और मिट्टी कट करके दाएं बाएं से आके वो गड्ढा भर जाता है और पानी उसमें नहीं रुकता, पानी बह जाता है। ऐसे जख्मों का नामो निशान रहता है, जैसे पहले की चमड़ी थी ऐसी चमड़ी हो जाती है।
जी।
ये इसकी विशेषता है। परंतु यदि आप इस कार्य के बीच में चाय पी रहे हैं, कॉफ़ी पी रहे हैं, मीट अंडे का प्रयोग कर रहे हैं, तो जख्म तो भर जाएगा, परंतु उसमें जख्म का निशान रहेगा।
जी।
आयुर्वेद में जितना आप परहेज करेंगे उतना आपको लाभ होगा, और जितनी लापरवाही करेंगे, जीभ को चुटकुरापन देंगे, उतना ही नुकसान होगा। स्वस्थ विचार में परहेज को सबसे उत्तम माना गया है, दवाई को दूसरे नंबर पे है, और इसमें योग प्रणाम करना अति आवश्यक है। इसमें सबसे ज़्यादा लोन बलोन, लोन बलोन जिसको घाव है, कोई बीमारी है, उसको कम से कम पाँच से छः घंटे लगातार रोज करना चाहिए। जैसे एक घंटा भी कर लिया, आपको अब नींद आ रही है तो आप सो जाओ।
जब आपकी जाग खुली, हाथ मुँह धो के फिर लग जाओ। जितना लोन बलोन ज़्यादा करेंगे उतना ही आपका खून साफ होगा, उतनी आपको ऑक्सीजन ज़्यादा मिलेगी। जितनी खून को ऑक्सीजन ज़्यादा मिलेगी उतना खून ज़्यादा साफ होगा, जितना खून ज़्यादा साफ होगा उतना जख्म जल्दी भरेगा। अब इसमें नमक जो है बिल्कुल त्याग देना चाहिए या नाम मात्र के लिए नमक लेना चाहिए। ज़्यादा नमक भी जख्म भरने में काफ़ी परेशानी पैदा करता है। और सबसे बड़ी देन यह है कि खाना जो है हमेशा ताज़ा गर्म गर्म खाना खाएं। खाना खाते समय दो गिलास गर्म पानी, लहसुन प्याज अदरक का रस मिला के पिएं तो आपको ज़िंदगी में कोई रोग हो ही नहीं सकता। सबसे ज़्यादा आपके लीवर का नुक्स होता है। जब लीवर को हल्के से हल्का खाना मिलता है उसको पचा लेता है और पैंक्रियास उसकी पूरी इंसुलिन बना देती है, पित्ते में तेजाब नहीं बढ़ता, गुर्दे में जाके सब चीज़ें ठीक ढंग से साफ हो रही है और तिल्ली को जो खून मिला वो दिल को दे के शरीर को पुष्टि कराती है, तो कोई रोग नहीं होता। परंतु जब आपका लीवर पूरा काम नहीं करेगा, पैंक्रियास इंसुलिन नहीं बनाएगी, पित्ते में तेजाब बढ़ेगा, गुर्दे में जैसे मकड़ी जाला बनाती है ऐसे वो खाया पिया आपके गुर्दे के छेदों में फंस जाता है। फिर ना तो आपका पेशाब पूरा आता, ना आपका पेट साफ होता और खून जो थोड़ा बहुत बनता उसको तिल्ली स्वीकार नहीं करती, फिर आपको रोगों से जूझना पड़ता है। परंतु जब आप नॉर्मल खाना खाएंगे, खाना खाते समय गर्म पानी में लहसुन प्याज अदरक का रस मिला के पिएंगे और रात ठीक नौ से दस के अंदर सोएंगे, सुबह चार बजे उठ के दातन कूड़ा करके आधा घंटा कपाल भाटी, पंद्रह मिनट भस्त्रिका, आठ दस बार अग्निसार, पंद्रह बीस बार उज्जायी, पच्चीस तीस बार ब्रह्मणी, एक घंटा लोन बलोन लगातार करते हैं तो उसी दिन आपके रोग में दिन दुगने रातें चौगुनी परिवर्तन आना शुरू हो जाएगा। और जब आप इस क्रिया को पंद्रह बीस दिन लगातार करते हैं तो आपका जख्म ऐसे भरेगा जैसे रोड का मजदूर दाएं बाएं की मिट्टी लाके जहाँ पे गड्ढा उसको पूरा करके और गाड़ी का जंप बंद कर देता है, ऐसे शरीर भर जाता है।
मैं अमृतसर पंजाब से आया हूँ। मेरा नाम सूरज शर्मा है। ये मेरी वाइफ पूजा शर्मा है। मेरी टांग में ज़ख्म हो गया था, जिसके कारण मुझे दर दर की ठोकरें खानी पड़ी। कभी हॉस्पिटल में, कभी किसी कहीं, कभी कहीं। हॉस्पिटल में मुझे डॉक्टरों ने बोला कि इसका कैंसर हो गया। कोई बोल रहा था कि इसकी टांग काटनी पड़ेगी, कभी कुछ बोल रहे थे।
कि
मैंने बहुत पैसा बर्बाद किया, लेकिन मुझे कहीं नहीं फ़र्क पड़ा। आखिर ढाई साल तक मैं यूँ ही तड़फता रहा और ढाई साल के बाद मुझे अचानक एक दिन मैंने पंडित जी का प्रोग्राम टीवी पे देखा और मुझे विश्वास हुआ थोड़ा सा। फिर भी मैं दूसरे दिन गाड़ी पकड़ी और पंडित जी के पास गया और मुझे वहाँ उन लोगों ने, पंडित जी ने नब्ज़ देखी और देखकर मुझे दवाई दी और जिससे मुझे बारह घंटे में फ़र्क पड़ गया।
नब्ज़ देखी।
पंडित जी ने मुझे अपने हाथों से पट्टी की, तकरीबन पाँच मिनट में मेरा दर्द गायब और मैं बिल्कुल तंदुरुस्त, वैसे कि जिससे मुझे जख्म है ही नहीं।
पाँच मिनट में। बाकी दवाई दी हमने वो लगाई रेगुलर टांग पे तो पंद्रह दिनों में ऐसे मतलब ये चलने फिरने लग पड़े। काफ़ी आराम पड़ा इनको फिर और बिल्कुल आज हम बिल्कुल ठीक है।
आज गुरु जी से कृपा से।
और गुरु जी की इतनी कृपा है हमारे ऊपर कि अब बिल्कुल टांग ठीक है।
मेरा नाम दत्तात्रेय टिप्परकर है, रायचूर से आया हूँ सब, कर्नाटक रायचूर। हार्ट का प्रॉब्लम था, स्टंट डाले थे डॉक्टर ने, दवाई सब चालू थी मेरी दवाई, तो डॉक्टरों ने बोला कि लाइफ लॉन्ग तक द, दवाई लेना पड़ता। मैं इनका यूट्यूब फॉलोवर हूँ। यहाँ पे मैं अप्रैल में आया, अप्रैल से मैं द, दवाई सब ले रहा हूँ। अब सेवेंटी परसेंट ओके हूँ। आज तो मैंने एक एक्सपेरिमेंट करके भी दिखाए बाबा जी, स्टेप्स स्टेप्स चढ़ो बोल के बोले थे, थ्री स्टेप्स तक, थ्री फ्लोर तक चढ़ के उतरा हूँ। अब तब दम दम गिम कुछ भी नहीं लग रहा। यहाँ यहाँ की एक विशेषता है, सिर्फ हंड्रेड रुपीज़ किसके वो रजिस्ट्रेशन चार्जेस है। उसके बाद कित, कितनी बार विजिट हो गए तो हर हर बार विजिटिंग की फीस नहीं, ना स्कैनिंग है ना अल्ट्रासाउंड है, कुछ है। यहाँ पे सिर्फ नर्स देख के सब कुछ अल्ट्रासाउंड सब कुछ मालूम हो जाता, क्योंकि जो पैसे हम स्कैनिंग में या अल्ट्रासाउंड में या स्क्रीनिंग में इसमें उसमें खर्च करते हैं ब्लड टेस्टिंग में, वो वो पैसे में हमारी दवाई आ जाती है यहाँ पे।
फिलहाल दर्शक हमारे साथ जुड़ गए हैं लाइन पर, आइए उनसे बात करते हैं और जानते हैं क्या है समस्या। हेलो।
हेलो।
जी नमस्कार, क्या नाम है आपका?
जी अनुज कुमार।
आनंद जी, कहाँ से बात कर रहे हैं आप?
मैं सर मुजफ्फरनगर से बात कर रहा हूँ जी।
बिल्कुल, गुरुजी आपको सुन रहे हैं, पूछिए क्या सवाल है आपका?
हाँ सर ये हमारी मदर की जो एज है वो लगभग सेवेंटी वन ईयर है और ये में पानी भरा हुआ है।
आपकी माता जी की उम्र इकहत्तर वर्ष की है, पेट में पानी भरता है।
जी जी।
जी।
देखिए, जब लीवर काम नहीं करता तो गुर्दे उसको फिल्टर नहीं करते। जो पेट में सड़ा हुआ अनाज होता है, कोई भी खाई पी चीज़, वो गुर्दे पे जाके ऐसे बैठते हैं जैसे पानी पे काई जमती है, तो जाके पेट में पानी भरता है। इसका इलाज पूरे संसार में मेडिकल साइंस में नहीं है। पेट के पानी को सिरिंजों से निकालते हैं। यदि आप इसको बुधवार छोड़कर गुरुवार से लेके मंगलवार के बीच में मेरे आश्रम में लाएं, जिस दिन लाना उस दिन रात्रि दस बजे तक खिला पिला के दातन कूड़ा करा के बड़ी इलायची मुंह में रख के चूसने के लिए दे दें। सुबह नौ से दस के अंदर इसका नामकरण कराएं। दस से बारह में नाड़ी परीक्षण करूंगा। नाड़ी परीक्षण में पैर के तलुए से सिर के बाल तक की M R I, C T scan, x-ray, ultrasound, E C G, sonography सब कुछ पाँच सेकंड में हो जाएंगे। उसमें जो भी कमी पाई जाएगी दवाइयाँ दी जाएंगी। दवाइयाँ खाने की हैं, दवाइयाँ पीने की हैं, मालिश करने के तेल है, आँख में नाक में डालने की दवाइयाँ हैं, और एक पाउडर और तेल दे के पेट के ऊपर जैसे मलम लगाया जाता है ऐसे उस पाउडर को तेल में घोल के लेप किया जाएगा। फिर उसमें डॉक्टर वाली रुई लगा के खाकी रंग की सेलो टेप से पट्टी की जाएगी और उससे जो पेट के अंदर लैट्रिन सूख करके जमी हुई है उसको तोड़ा जाएगा। और जिस दिन आएंगे उसी दिन इसको कम से कम पंद्रह परसेंट आराम तो ज़रूर मिलेगा, परंतु उसके बाद लैट्रिन बाथरूम ठीक आना शुरू होगा और आपको पानी निकलाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। परंतु होगा तभी जब नाड़ी परीक्षण होगा।
और दर्शकों, आप इस कार्यक्रम से अभी जुड़ना चाहते हैं तो बिल्कुल भी देर ना करें, फ़ोन उठाएं, हमें कॉल करें या आप हमें व्हाट्सएप के ज़रिए संदेश भेज सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं कार्यक्रम में और शुरू करते हैं अपने सवालों का सिलसिला जो व्हाट्सएप मैसेजेस हमें भेजे हुए हैं दर्शकों ने। पहला व्हाट्सएप मैसेज हम ले रहे हैं, मान सिंह जी हैं फतेहाबाद हरियाणा से, और ये जानना चाहते हैं कि इनकी हाइट तो बढ़ गई है लेकिन जो शरीर है, हाइट तो अच्छी गई है, 21 वर्ष की उम्र है, लेकिन जो शरीर है वो बहुत ज़्यादा दुबला पतला है, कमज़ोर है, छाती भी उतनी नहीं है जितनी एक आमूमन होनी चाहिए, यानी फैलाव नहीं है शरीर का, केवल लंबाई ही बढ़ रही है।
देखिए, ना तो आपका हीमोग्लोबिन ठीक है, ना आपका लीवर ठीक काम कर रहा है, पैंक्री पूरी इंसुलिन नहीं बना रही है, तो शरीर में फुलावट कहाँ से आएगी?
अब इसमें टीवी के माध्यम से करने का उपचार नहीं है, ना टीवी के माध्यम से मैं किसी का उपचार करता हूँ। यदि आप बुधवार छोड़कर गुरुवार से लेकर मंगलवार के बीच में मेरे आश्रम में आते हैं, जिस दिन आश्रम में आना उस दिन रात्रि दस बजे तक खा पी के दातन कूड़ा करके बड़ी इलायची मुँह में रख के चूसते हैं। सुबह नौ से दस के अंदर अपना नामकरण कराते, दस से बारह में नाड़ी परीक्षण करूँगा। नाड़ी परीक्षण में पैर के तलुए से सिर के बाल तक की MRI, CT scan, x-ray, ultrasound, ECG, sonography सब कुछ पाँच सेकंड में हो जाएंगे। उसमें जो भी कमी शरीर के अंदर पाई जाएगी दवाइयाँ दी जाएंगी। दवाइयाँ खाने की हैं, पीने की हैं, मालिश करने के तेल हैं, आँख में, नाक में, कान में डालने की दवाइयाँ हैं। ये दवाइयाँ खाएंगे और सुबह चार बजे उठ करके आधा घंटा कपाल बाटी, पंद्रह मिनट भस्त्रिका, आठ दस बार अग्निसार, पंद्रह बीस बार उज्जायी, पच्चीस तीस बार ब्राह्मणी, एक घंटा लोन बलोन करेंगे तो पंद्रह दिन में आपके वजन में कम से कम डेढ़ से दो किलो का परिवर्तन आएगा। जितने इंच लंबाई हमें उतने किलो वजन चाहिए, न इससे कम न इससे फालतू।
जी, फिलहाल दर्शक हमारे साथ हैं लाइन पर, आइए उनसे बात करते हैं। हेलो।
हेलो।
जी नमस्कार, क्या नाम है आपका?
इंद्राज नाम है जी।
राहुल जी, कहाँ से बात कर रहे हैं आप?
राजस्थान से।
राजस्थान। अपना सवाल पूछिए, गुरुजी सुन रहे हैं आपको, बताइए।
सर मेरे कैंसर की बीमारी है, मैं ये पूछना चाहता हूँ कि गुरुजी की दवाई के साथ साथ में क्या जेनरिक डॉक्टर की दवाई इस्तेमाल कर सकते हैं?
जी। कैंसर के पेशेंट हैं और ये पूछना चाहते हैं कि गुरुजी औषधियाँ इस्तेमाल करना चाहते हैं, यानी औषधियाँ लेना भी चाहते हैं, लेकिन क्या उसके लिए जो डॉक्टर्स ने जो दवाई या कोर्स दिया हुआ है उसको छोड़ना पड़ेगा?
देखो, मेडिकल में किसी भी रोग की दवाई नहीं, कैंसर की दवाई सिर्फ अंग को सुन करने के लिए होती है, इनकी रोग काटने की नहीं है। यदि 90 परसेंट तक इसका कैंसर होगा तो जिस दिन आश्रम में आएंगे उसी दिन पाँच परसेंट कम कर दूंगा। और यदि आप दवाई नियम से खिलाएंगे, परहेज करेंगे जैसे मैं बताऊंगा, तो पंद्रह दिन में नब्बे परसेंट से इसका पैंसठ से सत्तर परसेंट पे आ जाएगा। डेढ़ दो महीने में कैंसर बिल्कुल समाप्त हो जाएगा। यहाँ पे गारंटी से इलाज है, यहाँ पे किसी किस्म का दिखावा नहीं है। यहाँ पे गारंटी से इलाज किया जाता है। और आपको आयुर्वेद में, यूनानी में, होम्योपैथी में, नेचुरल में, एलोपैथी में कोई गारंटी नहीं देगा इलाज की कि मैं इसको ठीक कर दूंगा। परंतु मैं नाड़ी वैद्य हूँ, मैं जड़ी बूटियों से इलाज करता हूँ, मैं किसी किस्म के केमिकल नहीं बेचता और इसमें हर एक रोग को जड़ से काटता हूँ। यदि नब्बे परसेंट से ऊपर होगा तो आपको दवाई भी नहीं दी जाएगी।
जी, तो बिल्कुल आपकी जो समस्या है वो बिल्कुल ठीक हो सकती है, लेकिन कैंसर के जो पेशेंट हैं उनके लिए इस बात के लिए भी बताया जाता है कि समय से पूर्व यदि आप आते हैं तो बिल्कुल ये चीज़ें ठीक की जा सकती हैं। यानी 90% से ज़्यादा यदि कैंसर होता है तो उसके लिए दवाई नहीं दी जाएगी, उसके लिए कोई उपचार नहीं दिया जाएगा। यदि 80% के आसपास तक भी कैंसर पहुंच चुका है तो सकारात्मक तौर पर इस रोग के लिए उपचार आपको दिया जा सकता है, लेकिन इसके लिए स्वस्थ विचार आश्रम आना बहुत ज़रूरी है। मरीज़ का, अ, मरीज़ की जो स्थिति है, जो कैंसर पेशेंट मरीज़ हैं, खाना पीना उनका बना हुआ रहना चाहिए, तभी दवाइयाँ भी दी जाती हैं। फ़िलहाल आप जल्द से जल्द स्वस्थ विचार आश्रम आ सकते हैं और अधिक जानकारी के लिए आप हेल्पलाइन नंबर्स पर कॉल भी कर सकते हैं। नंबर आपकी टीवी स्क्रीन पर है। सुबह दस बजे से शाम पाँच बजे के बीच में आप कॉल कर सकते हैं। दर्शकों, हमारे इस कार्यक्रम में जो तमाम नुस्खे और उपचार बताए जाते हैं, उन उपचारों को, उन नुस्खों को यदि आप विशेष तौर पर पढ़ना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, तो स्वस्थ विचार पुस्तकों के ज़रिए आप पढ़ सकते हैं। और इन पुस्तकों को रोज़ाना 10 से 15 मिनट भी आप पढ़ते हैं तो अधिकांश रोगों को आप घर बैठे दूर कर सकते हैं। पुस्तकें मंगवा आप सकते हैं कोरियर या डाक के माध्यम से। फिलहाल गुरुजी, आप हमारे स्टूडियो में आए, कीमती मार्गदर्शन दिया, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार। दर्शकों, आज के इस विशेष कार्यक्रम में बस इतना ही। आप सभी लोग स्वस्थ रहें, निरोगी रहें, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ हम आपसे लेंगे इजाज़त। अगले अंक में आपसे फिर होगी मुलाकात एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए आज्ञा। नमस्कार।